समद्विबाहु त्रिभुज के गुण, property of isosceles triangle. अब तक हमने त्रिभुजों की सर्वांग समता से संबंधित नियमों का अध्ययन किया। आइए इन नियमों का प्रयोग त्रिभुज के कुछ गुणों के अध्ययन में करें। एक त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर हों, समद्विबाहु त्रिभुज या आइसोसेलेस ट्रायंगल कहलाता है। आइए समद्विबाहु त्रिभुज के गुणों को समझते हैं। एक गतिविधि है जिसे हमें करके देखना है। एक त्रिभुज की रचना करनी है जिसकी दो भुजाओं की माप 4.5 सेंटीमीटर और एक अन्य भुजा 6 सेंटीमीटर की हो। अब इन भुजाओं के सम्मुख बने कोणों को मापिए। क्या ये कोण बराबर हैं? हाँ, ये दोनों कोण बराबर हैं। इसी प्रकार विभिन्न भुजाओं वाले अन्य समद्विबाहु त्रिभुज लेकर इस क्रियाकलाप को दोहराइए, जिससे समद्विबाहु त्रिभुज का एक महत्वपूर्ण गुण प्रदर्शित होता है कि किसी भी बराबर भुजाओं वाले त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने के कोण बराबर होते हैं। ये तो आपने प्रयोग करके देखा, लेकिन इन्हें हमें सिद्ध भी करना होगा। तो आइए हम सिद्ध करके इन्हें देखते हैं। बच्चों, हम प्रमेय 10.3 पे बात करने जा रहे हैं। इसमें एक त्रिभुज ABC हमें दिया हुआ है और इस त्रिभुज में जो शीर्ष A है वहां से हमने उसका कोणार्धक AD खींचा हुआ है। ये एक रचना है, लेकिन हमें इस त्रिभुज में जो बात दी हुई है वो ये है कि त्रिभुज ABC में भुजा AB AC के बराबर है, यानी जो त्रिभुज है वो समद्विबाहु त्रिभुज है। और समद्विबाहु त्रिभुज में हमें यह सिद्ध करना है कि बराबर भुजाओं के सामने के जो कोण है वो आपस में बराबर है। यानी यदि AB और AC बराबर है तो AB के सामने का कोण C AC के सामने के कोण B के बराबर है। ये हमें सिद्ध करना है। यानी इसे हम कोण C कह रहे हैं और ये कोण B है, तो ये भी आपस में बराबर होते हैं। ये इस प्रमेय का कथन है और इसे हम प्रूव करना चाहते हैं, सिद्ध करना चाहते हैं। तो चलिए जो जानकारी दी हुई है वो हम पहले लिख लें। हमें दिया हुआ है त्रिभुज ABC एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें AB बराबर AC ये हमें दिया हुआ है। तो हमें सिद्ध करना है सिद्ध करना है कि कोण बी कोण सी के बराबर है, यानी इस कोण को यदि हम पूरा लिखें तो लिखेंगे कोण ए बी सी, कोण ए बी सी बराबर है कोण ए सी बी के, कोण ए सी बी के। अब हम एक रचना करते हैं जो आपके सामने यहाँ पर अंकित की गई है कि हम कोण ए का अर्धक खींचते हैं ए डी, जो बी सी को डी पर मिलता है। कोण ए का हमने अर्धक खींचा जो ए डी है और बी सी को डी पर मिलता है, बी सी को डी पर मिलता है। ये हमने एक छोटी सी रचना कर ली। अब इसके आधार पर हमें आगे बढ़ना है। तो देखिए हमारे पास क्या-क्या चीज़ें हैं ये हम देख लें। अब दो त्रिभुज हमारे सामने बन रहे हैं, त्रिभुज ए बी डी और त्रिभुज ए सी डी। तो हम लिखेंगे त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी और दूसरा त्रिभुज यहाँ जो बन रहा है त्रिभुज ए सी डी में, त्रिभुज ए सी डी में कुछ चीज़ें हमें दी हुई हैं, कुछ रचना से हमें मिली हैं और कुछ हमें यहाँ ढूंढनी है। तो आप देख रहे हैं कि ये जो दोनों त्रिभुज बन रहे हैं ए बी डी और ए सी डी, इसमें पहले वाले त्रिभुज की भुजा ए बी दूसरे त्रिभुज की भुजा ए सी के बराबर है, ये हमें दिया हुआ है। तो हम लिखें कि ए बी डी और ए सी डी में ए बी बराबर ए सी, ये हमें दिया हुआ है। और एक चीज़ हमने रचना से प्राप्त की, जब हमने इस कोण का अर्धक खींचा तो ये जो रेखाखंड ए डी है वो पूरे कोण को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी कोण बी ए डी बराबर होता है कोण सी ए डी के। तो हम लिखें कोण बी ए डी बराबर है कोण सी ए डी के। इसे हम लिखें चूंकि ए डी कोण बी ए सी का अर्धक है, इसे हम ब्रैकेट में लिख के रख लें, इसका आधार हमें मिल गया। और तीसरी चीज आप देखिए कि जो भुजा ए डी है वो दोनों त्रिभुजों में मौजूद है। तो हम लिखें पहले त्रिभुज के लिए ए डी बराबर दूसरे त्रिभुज के लिए ए डी, ये उभयनिष्ठ है।
तो आप देख रहे हैं कि इस पहले त्रिभुज की दो भुजाएँ ए बी और ए डी दूसरे त्रिभुज की क्रमशः दो भुजाओं ए सी और ए डी के बराबर हैं और इन दोनों भुजाओं के बीच बनने वाला कोण इन दोनों भुजाओं के बीच बनने वाले कोण के बराबर है। ये तीन चीज़ें आपने यहाँ पर देख ली और इसके आधार पर आप देखिए कि यहाँ पर भुजा कोण भुजा दूसरे त्रिभुज की भुजा कोण भुजा के अलग अलग बराबर है। तो हम कह सकते हैं कि पहले त्रिभुज की दो भुजाएँ और उनके बीच का कोण दूसरे त्रिभुज की संगत दो भुजाओं और उनके बीच के कोण के बराबर है और इसलिए दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं। तो यहाँ हम लिखें कि त्रिभुज त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के। और यदि दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो उनके बाकी अवयव भी आपस में बराबर होंगे। तो इस आधार पर आप कह सकते हैं कि इन दोनों सर्वांगसम त्रिभुजों में जो संगत अवयव हैं, वो कोण भी हो सकते हैं और बची हुई भुजाएँ भी हो सकती हैं, आपस में बराबर होंगी। ऐसी परिस्थिति में आप कोण बी को कोण सी के बराबर कह सकते हैं। तो हम लिखें, इस आधार पर हमें एक जो परिणाम मिल रहा है वो ये है, कोण ए बी सी बराबर कोण ए सी डी। और यही हमें प्रूफ करना था। हमने देखा कि इन दो त्रिभुजों में ये कोण इसके बराबर है और यदि इस रेखाखंड को हटा दें, अर्धक को हटा दें, तो आप देखेंगे इस त्रिभुज के ये दोनों कोण आपस में बराबर हैं। तो ये सिद्ध हुआ कि यदि कि, किसी त्रिभुज में दो भुजाएँ बराबर हैं तो उन भुजाओं के सामने के कोण भी बराबर होते हैं, जो यहाँ आपने लिखा है। तो इस तरह से प्रमेय आपका सिद्ध होता है।